Hello friends, मैं student Industrial Pharmacy one BP five zero two T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फाइव में Pharmaceutical Aerosols में Evaluation और Testing of Aerosols के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Pharmaceutical Aerosols को प्रिपेयर करने के बाद में हम लोग किस तरह से उसको इवैल्यूएट करते हैं, कौन-कौन से टेस्ट को परफॉर्म करते हैं, उसके बारे में यहाँ पे डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर मेहताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Dr. PKS and Dr. MPS Classes को और करें अपने B Pharm D Pharm का सपना साकार। Download the app now.
तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारे Pharmaceutical Aerosols हैं उनके Evaluation या Testing के बारे में बात करते हैं तो इसके पहले के वीडियोस में हम लोगों ने Aerosols क्या होते हैं, इसके फॉर्मुलेशन, मेथड ऑफ प्रिपरेशन वगैरह के बारे में बात कर लिया है। उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप उनको भी देख सकते हैं। आज हम लोग यहाँ पे Evaluation और Testing of Aerosols के बारे में बात करेंगे। तो जब हम लोग अपने Pharmaceutical Aerosols को प्रिपेयर कर लेते हैं तो उसकी स्टेबिलिटी को, उसकी फिजिकोकेमिकल जो कैरेक्टरिस्टिक है, उसकी जो हमारी होती है Performance या उसकी बायोलॉजिकल जो कैरेक्टरिस्टिक है उनको इवैल्यूएट करने के लिए हम लोग कौन-कौन से टेस्ट को यहाँ पे करने का काम करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा Aerosol है उसकी जो हमारी Flammability या Combustibility है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग फ्लैश पॉइंट टेस्ट को यहाँ करते हैं या फ्लेम एक्सटेंशन टेस्ट को करने का काम करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग इसकी जो हमारी Physicochemical Characteristics है उसके बारे में बात करते हैं तो उसको यहाँ पे इवैल्यूएट करने के लिए हम लोग जो हमारा वेपर प्रेशर टेस्ट है वो करते हैं, उसकी जो डेंसिटी है उसको टेस्ट करने का काम करते हैं, उसके अंदर का जो मॉइस्चर कंटेंट है उसको भी हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं, उसमें जो हम लोग प्रोपेलेंट्स वगैरह यूज़ करते हैं उनकी वो कौन से प्रोपेलेंट्स हैं उनका भी जो आइडेंटिफिकेशन है वो यहाँ पे करते हैं। और इसमें हम लोग जो हमारा प्रोडक्ट कंसनट्रेट और प्रोपेलेंट का रेशियो है उसको भी हम लोग इसमें आइडेंटिफाई करने का काम करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो Pharmaceutical Aerosols हैं उसकी जो Performance है उसको प्रॉपरली यहाँ पे इवैल्यूएट करने के लिए हम लोग जो हमारा Aerosol वाल्व डिस्चार्ज रेट होता है उसको हम लोग टेस्ट करने का काम करते हैं। स्प्रे का जो हमारा पैटर्न है उसको भी हम लोग यहाँ पे आइडेंटिफाई करते हैं। अगर हमारा जो वाल्व है वो अगर हमारा मीटर्ड वाल्व है तो उसका जो हमारा डोज है उसको भी हम लोग यहाँ पे टेस्ट करने का काम करते हैं। जो Aerosol का कंटेनर है उसके अंदर का जो नेट कंटेंट है उसको भी हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं। जो फोम फॉर्म होता है हमारे Aerosol में उसकी क्या स्टेबिलिटी है उसको भी हम लोग टेस्ट यहाँ पे करते हैं। उसके अंदर जो हमारा जो पार्टिकल्स हैं उनका क्या पार्टिकल साइज है उसको भी डिटरमाइन करने का काम करते हैं और जो लीकेज टेस्ट है उसको भी हम लोग यहाँ पे जो है परफॉर्म करते हैं। उसके बाद में हमारा जो हमारा Pharmaceutical Aerosol है उसकी क्या Biological Characteristics है उसको भी हम लोग यहाँ पे टेस्ट करने का काम करते हैं। तो ये जो हमारे कुछ टेस्ट हैं इनको हम लोग अपने Pharmaceutical Aerosol के Evaluation या Testing में हम लोग करते हैं। तो हम लोग आज इस वीडियो में कुछ जो हमारे इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं उनके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जो हमारा फ्लेम एक्सटेंशन का टेस्ट है उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि एक हम लोग जो फ्लेम है वो लेते हैं और जो फ्लेम है उसके ऊपर हम लोग अप्रॉक्सीमेटली चार सेकंड तक जो हमारा वहाँ पे प्रोडक्ट है उसको स्प्रे करने का काम करते हैं। जो हमारा Aerosol का प्रोडक्ट है उसको अपने एक फ्लेम के ऊपर चार सेकंड तक स्प्रे करते हैं। और यहाँ पे जो भी हमारा वहाँ पे उसका फार्मूलेशन है, कौन-कौन से इंग्रेडिएंट हम लोग अपने Aerosol के प्रिपरेशन में हम लोगों ने यूज़ किया है, उसका क्या नेचर है, उस पर हमें जो हमारी फ्लेम है वो एक्सटेंडेड होते हुए देखने को मिलती है, जो हमारी फ्लेम है वो बढ़ते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो अधिकतर जो हम लोग इसमें प्रोपेलेंट वगैरह यूज़ करते हैं वो हल्का सा फ्लेमेबल होते हैं और जब हम लोग उसको जो फ्लेम है, आग है, उसके ऊपर जब चार सेकंड तक के लिए स्प्रे करते हैं तो अधिकतर हमें फ्लेम वहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिलती है। जो हमारी फ्लेम है, आग है, वो हमें बढ़ते हुए देखने को प्राप्त होती है और वो वहाँ पे कितनी एक्सटेंड हो रही है उसको यहाँ पे करने के लिए मेज़र हम लोग स्केल को इस प्लेस पे यूज़ करते हैं। और जो भी हमारा वहाँ पे कितना फ्लेम हमें एक्सटेंड होते हुए बढ़ते हुए देखने को मिलती है उसकी लेंथ को सिंपली मेज़र करने का काम करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला है test, that is called the flash point test. तो अगर हम लोग फ्लैश पॉइंट टेस्ट के बारे में बात करते हैं तो इसको इस प्लेस पे प्रॉपरली करने के लिए हम लोग standard tag open cup apparatus को यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो इसको हम लोग किस तरीके से करते हैं, तो जो हमारा Aerosol का प्रोडक्ट होता है सबसे पहले उसको हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री फ़ारेनहाइट के टेम्परेचर पे हम लोग सबसे पहले चिल्ड कर देते हैं। उसको जब वो खूब वहाँ पे ठंडा हो जाता है तो क्या होता है कि जो हमारा प्रोपेलेंट है वो हमें वहाँ पे जो उसका हमारा गैसियस फॉर्म है उससे वो लिक्विड के फॉर्म में कन्वर्ट होते हुए देखने को प्राप्त होता है। और जब वो हम इस टेम्परेचर पे उसको चिल्ड कर देते हैं तो फिर ये जो हमारा अपरेटस है, standard tag open cup apparatus है, उसके अंदर फिर उसको हम लोग ट्रांसफ़र इस प्लेस पे कर देते हैं। और जब उसको वहाँ पे वो ट्रांसफ़र कर देते हैं, उसको अच्छे से क्लोज कर देते हैं, उसके बाद में हम लोग ये जो अपरेटस है इसका जो टेम्परेचर है वो धीरे धीरे इंक्रीज़ करते हैं। तो जब इसके टेम्परेचर को हम लोग धीरे धीरे यहाँ पे इंक्रीज़ करते हैं तो हमारा वो टेम्परेचर जहाँ पे हमारा जो वैपर है वो फॉर्म होती है और हमें इग्नाइट होते हुए, जलते हुए देखने को प्राप्त होती है, वो हमारा जो वहाँ पे टेम्परेचर है वो बेसिकली यहाँ पे हमारा फ्लैश पॉइंट इस प्लेस पे कहलाता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे आसान, अगर हम लोग आसान तरीके से बात करें तो यहाँ पे क्या है कि जो हमारा अपरेटस होता है उसको हम लोग इस प्लेस पे वो लेते हैं। हम ये माने कि ये अगर हमारा अपरेटस है तो इस कंडीशन में हम लोग जो भी हमारा उसका कंटेंट है हमारे Aerosol का उसके अंदर यहाँ पे प्लेस कर देते हैं और इसका जो हमारा टेम्परेचर है वो होता है माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री हमारा फ़ारेनहाइट। तो यहाँ पे जो हमारा प्रोपेलेंट है वो हमें लिक्विड के फॉर्म में देखने को प्राप्त होता है। अब यहाँ पे हम लोग इसको अच्छे से क्लोज कर देते हैं, हल्का सा ओपनिंग रहती है और यहाँ पे हमारी एक जो फ्लेम है वो रहती है। तो क्या जब इसके टेम्परेचर को इंक्रीज़ करते हैं तो धीरे धीरे ये हमें एक ऐसा टेम्परेचर आता है जिस पे इसकी वेपर्स का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाता है। और जैसे ही वेपर्स का फॉर्मेशन होता है, जो हमारी यहाँ पे वेपर्स हैं ऊपर से जब वो निकलती हैं तो वो फिर हमें यहाँ पे जो फ्लेम, हमारी जो यहाँ पे वेपर्स हैं वो हमें इग्नाइट होते हुए फ्लेम के कांटेक्ट में आने से जलते हुए देखने को प्राप्त होती हैं। और ये जो हमारा टेम्परेचर है इसी को हम लोग यहाँ पे जो हमारा फ्लैश पॉइंट है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो हमारा अगला टेस्ट होता है that is called the vapour pressure test. तो अगर हम लोग वेपर प्रेशर टेस्ट के बारे में बात करते हैं तो हमारा जो कंटेनर है उसका प्रेशर को आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग यहाँ पे जो सिंपली हमारे प्रेशर गॉज वगैरह होते हैं या कुछ स्पेशल इक्विपमेंट्स को यूज़ करते हैं। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो क्या होती है कि हमारे जो अलग-अलग कंटेनर्स होते हैं उनके बीच में जो प्रेशर का वेरिएशन है उसको बेसिकली हम लोग डिटरमाइन करने का काम करते हैं। जो हमारे अलग-अलग कंटेनर हैं उनमें प्रेशर का जो वेरिएशन है, एक से दूसरे में जो प्रेशर में अंतर है उसको हम लोग यहाँ पे बेसिकली डिटरमाइन करते हैं। और अगर हमारा जो प्रेशर का वेरिएशन है वो काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलता है तो इसका ये मतलब होता है कि हमारा जो कंटेनर है उसका जो हेड स्पेस वहाँ पे है, ऊपर का खाली स्थान है, अगर वहाँ पे एयर होती है तो उस कंडीशन में हमें अपने कंटेनर्स में प्रेशर का वेरिएशन यहाँ पे ज़्यादा देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में अगर हम लोग जो अगला टेस्ट है उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा डेंसिटी का टेस्ट यहाँ पे बेसिकली होता है। तो अगर हम लोग जो हमारा कंटेंट है उसमें जो हमारा Aerosol System है वो हमारा कोई सोल्यूशन हो सकता है, सस्पेंशन, इमल्सन या कुछ भी फोम वगैरह है, तो उसकी जो डेंसिटी है उसको हम लोग आइडेंटिफाई करने का काम करते हैं। और इसके लिए हम लोग जो हाइड्रोमीटर है या जो हमारा पिक्नोमीटर है उसको बेसिकली हम लोग यूज़ करते हैं और उससे हमारे Aerosol के सिस्टम की डेंसिटी को आइडेंटिफाई करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला यहाँ पे है test that is called the moisture test. तो अगर हम लोग जो मॉइस्चर टेस्ट है उसके बारे में बात करते हैं तो जो भी हमारा वहाँ पे Aerosol का सिस्टम है, कंटेनर है, उसके अंदर कितना मॉइस्चर है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग जो हमारा कार्ल फिशर मेथड है वो यूज़ करते हैं। बेसिकली गैस क्रोमेटोग्राफी को हम लोग यूज़ करते हैं और अपने कंटेंट के अंदर क्या के मॉइस्चर कंटेंट को हम लोग डिटरमाइन करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला टेस्ट है that is called the identification of the propellants. तो हम लोग जो हमारा Aerosol का प्रिपरेशन है उसमें जो अलग-अलग प्रकार के प्रोपेलेंट्स को यूज़ करते हैं, कोई एक प्रोपेलेंट को यूज़ कर रहे हैं या कम्बिनेशन ऑफ प्रोपेलेंट को यूज़ कर रहे हैं, तो उस प्रोपेलेंट को आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग इस टेस्ट को यहाँ पे करते हैं। इसके लिए हम लोग जो हमारा गैस क्रोमेटोग्राफी का मेथड है या इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री है उसको हम लोग यूज़ करते हैं और उससे हम लोग जो प्रोपेलेंट है उसको आइडेंटिफाई भी करने का काम करते हैं और उसका क्या प्रोपोर्शन वहाँ पे है, किस क्वांटिटी में वो वहाँ पे है उसको भी आइडेंटिफाई करते हैं। या हम लोग सिंपली कह सकते हैं क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव दोनों एनालिसिस के लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला टेस्ट है that is called the aerosol valve discharge rate. तो यहाँ पे जो भी हम लोग अपना जो Aerosol का पैकेज है उसमें वाल्व यूज़ करते हैं, वो किस रेट से हमारे कंटेंट को हमारे कंटेनर के अंदर से बाहर निकाल रहा है, डिस्चार्ज कर रहा है, उसको हम लोग यहाँ पे आइडेंटिफाई करते हैं। तो इसके लिए हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं कि जो हमारा Aerosol का प्रोडक्ट है उसका सबसे पहले जो वेट है वो हम लोग आइडेंटिफाई कर लेते हैं। जब हमें वो नोन हो जाता है तो फिर हम लोग उसका जो उसके अंदर का कंटेंट है उसको एक हमारा जो निश्चित समय है उस तक के लिए हम लोग डिस्चार्ज करते हैं। वॉल्व को एक निश्चित टाइम तक के लिए ओपन कर देते हैं और फिर उस निश्चित टाइम के बाद में हम लोग जो हमारा कंटेनर है उसका फिर से वेट वहाँ पे ले लेते हैं। तो जब हमारा जो निश्चित समय है उस तक हमारा कंटेंट जब बाहर वो निकलता रहता है तो हमारा जो कंटेंट है उसमें लॉस होता है, वेट में हमें वहाँ पे जो रिडक्शन है कमी आते हुए देखने को मिलती है। तो जब हम लोग उसका जो रीवेट है वो ले लेते हैं तो जो वेट में हमारा बदलाव आता है, चेंज आता है इन the कह सकते हैं पर टाइम, उसको ही हम लोग डिस्चार्ज रेट के रूप में यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। मीन्स वहाँ पे जो हमने उसको वो जितने समय तक के लिए ओपन किया उतने समय में कितना वेट में बदलाव आ रहा है उसको हम लोग डिस्चार्ज रेट से इंडिकेट करते हैं और इसको हम लोग ग्राम्स पर सेकेंड में यहाँ पे एक्सप्रेस करने का काम करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला टेस्ट है that is called the dosage with the metered valve. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे भी हम लोग जो भी हमारे फील्ड कंटेनर हैं उनका सबसे पहले हम लोग एक्यूरेट वेट क्या है उसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं। उसके बाद में फिर हम लोग अपना जो हमारा डोजेज है उसको वहाँ पे वो सेवरल टाइम डिस्चार्ज करने का काम करते हैं। वॉल्व को बार बार प्रेस करते हैं तो वहाँ पे हम लोग उसको अप्रॉक्सीमेटली टेन फिफ्टीन या हमारा वो ट्वेंटी बार जब हम लोग उसको उस प्लेस पे जब प्रेस करते हैं तो कंटेंट हमें उसमें से बाहर निकलते हुए देखने को मिलता है। और जो उसका हमारा कंटेंट है जब उसमें से बाहर निकलता है तो फिर उसके बाद में हम लोग उसका फिर से वेट कर लेते हैं और इसमें जो हमारा वेट में डिफरेंस आता है, वेट में जो अंतर आता है, उसको फिर हम लोग कितने नंबर ऑफ डोज हमने डिस्पेंस किया, कितनी बार उसको प्रेस किया था, उससे बेसिकली जब डिवाइड कर देते हैं तो फिर हम लोग आसान तरीके से यहाँ पे जो हमारा वो dosage with the metered valve को आसानी से कैलकुलेट कर लेते हैं कि हमारा एक बार प्रेस करने पे हमारे मीटर्ड वॉल्व से कितना कंटेंट बाहर निकल रहा है उसको हम लोग आइडेंटिफाई कर लेते हैं। उसके बाद जो हमारा अगला टेस्ट है that is called the net content test. तो हमारा जो भी कंटेनर है Aerosol का उसके अंदर कितना अमाउंट हमारा सब्सटेंस है उससे वही हमारा बेसिकली यहाँ पे नेट कंटेंट कहलाता है। तो अगर कोई हमारा वहाँ पे बैच है उसके अंदर के जितने भी कंटेनर है उसके अंदर कंटेंट की जो यूनिफॉर्मिटी है उसको बेसिकली हम लोग यहाँ पे डिटरमाइन करने का काम करते हैं। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि हमारा जो कंटेनर है उसका जो वहाँ पे टेयर्ड वेट है, जब वो खाली होता है तो उसका जो वेट है सबसे पहले हम लोग वो ले लेते हैं। उसके बाद में जो भी हमारा कंटेनर है उसके अंदर कंटेंट को हम लोग अच्छे से रिक्वायर्ड क्वांटिटी जो है उसको उसके अंदर हम लोग यहाँ पे फिल कर लेते हैं और उसके बाद में फिर से उसका रीवेट हम लोग ले लेते हैं। और जो हमारा वेट में डिफरेंस आता है, वेट में जो अंतर आता है, जब हमने उसको फिल्ड कर दिया उस समय क्या वेट था उसमें से हम लोग अगर एम्प्टी के वेट को निकाल देंगे तो फिर हमारा उसके अंदर का नेट कंटेंट हम लोग आसानी से आइडेंटिफाई यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं। इसको हम लोग उल्टा जो इसका वे है उसमें भी हम लोग यहाँ कर सकते हैं कि जब हमारा कंटेनर फिल्ड है उस समय उसका वेट ले लेते हैं और कंटेंट को हम लोग उसमें से कम्प्लीटली जब बाहर निकाल देते हैं तो उसके बाद में उसके वेट को अगर उसमें से माइनस कर देंगे तो फिर भी हम लोग यहाँ पे नेट कंटेंट को आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला टेस्ट है that is called the foam stability test. तो जो हमारा अगर Aerosol का प्रिपरेशन अगर वहाँ पे फोम प्रोड्यूस करता है तो फिर हम लोग वहाँ पे फोम स्टेबिलिटी टेस्ट को बेसिकली वहाँ पे परफॉर्म करते हैं। यहाँ पे जो हमारा फोम है उसकी जो स्टेबिलिटी है वो हमें यहाँ पे जो फार्मूलेशन है वो किस टाइप का है उसके ऊपर डिपेंड होते हुए देखने को प्राप्त होती है। और हमारा जो फोम की स्टेबिलिटी है फिर वो हमें यहाँ पे कह सकते हैं कि कुछ जो सेकेंड से कुछ हमारे घंटे या उससे भी ज़्यादा तक हमें फोम की स्टेबिलिटी देखने को प्राप्त होती है। और फोम की स्टेबिलिटी को यहाँ पे डिटरमाइन करने के लिए हम लोग बेसिकली कुछ मेथड्स को यूज़ करते हैं। यहाँ पे पहला मेथड हमारा जो है वो कहलाता है विजुअल। जो हमारा Evaluation है उसमें हम लोग जो कंटेंट है उसको देखते हैं और हमारा फोम कितनी देर में डिसअपियर हो जा रहा है उसको हम लोग यहाँ पे देख के आइडेंटिफाई करते हैं। हमारा जो यहाँ पे वो दूसरा है उसमें हम लोग क्या करते हैं कि एक वहाँ पे हमारा छोटा सा जो आ, कह सकते हैं कि हमारा मास है, एक हम लोग जो नोन वेट है वो लेते हैं और उसको अपने फोम के ऊपर प्लेस कर देते हैं और वो जो हमारा वहाँ पे मास है वो जब फोम को हमारा कम्प्लीटली हमें पेनेट्रेट होते हुए उसके अंदर से पास होते हुए देखने को मिल जाता है तो वो टाइम जिसमें हमारा जो वहाँ पे सर्टन मास है हमारे फोम को कम्प्लीटली वहाँ पे पेनेट्रेट कर जाता है वो बेसिकली हमारा वहाँ पे फोम स्टेबिलिटी को इंडिकेट करता है। उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो अगेन हम लोग कोई जो हमारा रॉड टाइप का स्ट्रक्चर है वो यहाँ पे लेते हैं और उसको जो फोम है उसके ऊपर प्लेस कर देते हैं और हमारा वो टाइम जब हमारा वो जो रॉड है वो हमारा जो फोम है उससे वहाँ पे नीचे गिर जाता है, उसको क्रॉस कर जाता है, वही हमारा यहाँ पे जो फोम स्टेबिलिटी है उसको उससे हम लोग उसको इंडिकेट करते हैं। और इसको फोम स्टेबिलिटी को डिटरमाइन करने के लिए हम लोग जो हमारे अलग अलग प्रकार के रोटेशनल विस्कोमीटर्स वगैरह होते हैं उनको भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला टेस्ट है that is called the particle size determination. तो यहाँ पे हमारा जो Aerosol है उसके अंदर के जो पार्टिकल्स हैं उनके साइज को हम लोग यहाँ पे दो मेथड्स को बेसिकली यूज़ करके डिटरमाइन करते हैं। पहला हमारा जो मेथड है वो कहलाता है कैस्केड, हमारा जो होता है इम्पैक्टर जो मेथड है वो यहाँ पे होता है। इसमें हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारा पार्टिकल है उसको हम लोग जो कंटेनर है उसके अंदर कुछ हमारे वो नोजल्स होते हैं या जो ग्लास की स्लाइड वगैरह को यूज़ करते हैं और उसके थ्रू हम लोग उसको हाई वेलोसिटी में हम लोग प्रोजेक्ट करते हैं, हाई वेलोसिटी में रोटेट करने का काम करते हैं। तो जब हमारा पार्टिकल्स वहाँ पे हमें हाई वेलोसिटी से रोटेट होते हुए देखने को मिलता है तो इस प्लेस पे अगर हमें जो हमारे लार्ज पार्टिकल हैं उनको अगर पहले कलेक्ट करना होता है तो फिर हम लोग जो हमारा वहाँ पे वेलोसिटी है उसको जो लो वेलोसिटी की स्टेज है वहाँ पे अपने लार्ज पार्टिकल को हम लोग सबसे पहले यहाँ पे वो कलेक्ट करते हैं, और अगर हम लोग इसको जो हाई वेलोसिटी रेट है उस पर अगर वो कलेक्ट करते हैं तो फिर हमें वहाँ पे स्मॉल पार्टिकल्स हमें पहले कलेक्ट होते हुए देखने को मिलते हैं। तो सिंपली हम लोग कह सकते हैं कि अगर जो हमारा एयर का वेलोसिटी है अगर वो कम होगा तो क्या होंगे कि जो हल्के पार्टिकल्स हैं वो तो हमें कंटेनर में उड़ते हुए देखने को मिलेंगे, बट जो हमारे लार्ज पार्टिकल हैं, बड़े पार्टिकल हैं, भारी हैं, वो पहले नीचे गिरते हुए देखने को प्राप्त होंगे। और इसका अपोजिट अगर हम लोग हाई वेलोसिटी कर देंगे तो हाई वेलोसिटी अगर हम लोग कर देंगे तो हमारे जो स्मॉल पार्टिकल्स हैं वो हमें ऊपर की ओर से पहले निकलते हुए देखने को प्राप्त होंगे। तो हमारे अगर जो हमें जो लार्ज पार्टिकल हैं उनको कलेक्ट करना होता है तो हम लोग इसको जो वेलोसिटी है लो रखते हैं और कंटेनर के नीचे से उसको कलेक्ट करते हैं। और अगर हमें स्मॉल पार्टिकल्स को वहाँ पे अगर उसमें से अलग करना होता है तो हम लोग वेलोसिटी को हाई रखते हैं और फिर ऊपर से पार्टिकल्स को कलेक्ट करने का काम करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला मेथड है that is called the light scattering decay. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग जो हमारा टिंडल बीम है उसको बेसिकली यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं। और इस कंडीशन में जब हमारा जो पार्टिकल है उसकी जो इंटेंसिटी है जब वो हमें चेंज होते हुए देखने को मिलती है तो उस कंडीशन में हमारा जो टिंडल बीम है उसकी भी इंटेंसिटी हमें वहाँ पे कम देखने को प्राप्त होती है। तो इस तरीके से हम लोग पार्टिकल साइज को हम लोग बेसिकली वो डिटरमाइन करते हैं। यहाँ पे हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि हमारे पार्टिकल का साइज अगर ज़्यादा होगा तो हमारा जो लाइट की स्कैटरिंग है वो हमें ज़्यादा देखने को मिलेगी। जो हमारे पार्टिकल्स हैं वो जब हमें वहाँ पे वो नीचे हमें वहाँ पे सेटल होते हुए देखने को मिलेंगे तो जैसे जैसे पार्टिकल नीचे की ओर आएंगे हमारा वहाँ पे जो होगा टिंडल इफेक्ट या हमारी बीम की इंटेंसिटी हमें बेसिकली बढ़ते हुए देखने को प्राप्त होगी, स्कैटरिंग हमें कम होते हुए देखने को प्राप्त होगी। उसके बाद में जो हमारा अगला टेस्ट है that is called the biological test. तो अगर हम लोग बायोलॉजिकल टेस्ट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा जो Aerosol का प्रोडक्ट है उसकी जो हमारा थेरेप्यूटिक इफिशियंसी है उसको इवेलुएट करते हैं या उसकी जो टॉक्सिसिटी है उसको हम लोग बायोलॉजिकल टेस्ट में यहाँ पे इवेलुएट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग उसकी जो हमारी थेरेप्यूटिक एक्टिविटी है उसको सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो उसको इवेलुएट करने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि इस प्लेस पे जो हमारा वहाँ पे होता है प्रोडक्ट उसकी जो डोज है उसको यहाँ पे करने के लिए वो डिटरमाइन करने के लिए हम लोग उसको यहाँ पे जो पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन उसका होता है उससे रिलेट करने का काम करते हैं। अधिकतर हमारे जो इन्हेलेशन के Aerosol है उसमें हमारा जो पार्टिकल साइज का डिस्ट्रीब्यूशन है वो जितना ज़्यादा होगा उतना ही हमें ज़्यादा डोज उसकी देखने को प्राप्त होगी और जितना ज़्यादा डोज होगी उतना ही ज़्यादा उसकी हमें थेरेप्यूटिक एक्टिविटी बेसिकली देखने को प्राप्त होगी। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारे टॉपिकल प्रिपरेशंस होते हैं, हमारे ऐसे Aerosol जिनको हम लोग अपने बॉडी के ऊपर अप्लाई करते हैं, अगर उसकी जो हमारा होता है थेरेप्यूटिक एक्टिविटी उसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे फिर हम लोग जो हमारा जो होता है वो टेस्ट एरिया होता है जहाँ पे हमें उसको अप्लाई करना होता है उसके ऊपर अप्लाई करते हैं और उसके बाद में जो हमारा उसके अंदर थेरेप्यूटिक एजेंट है, हमारा एक्टिव इंग्रेडिएंट है, उसका क्या एब्जॉर्प्शन हो रहा है, हमारा उस पार्ट से वो कितना एब्जॉर्ब होके हमारे बॉडी के अंदर जा रहा है, उसको हम लोग बेसिकली डिटरमाइन करने का काम करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला यहाँ पे टेस्ट है that is called the toxicity test. तो अगर हम लोग जो टॉक्सिसिटी टेस्ट है उसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग जो भी हमारे Pharmaceutical Aerosols होते हैं उसका वहाँ पे जो हमारा होता है टॉपिकल टॉक्सिसिटी या उसका जो हमारा वहाँ पे इन्हेलेशन के द्वारा टॉक्सिसिटी है, दोनों को टेस्ट करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग उसकी जो टॉपिकल टॉक्सिसिटी है उसके बारे में बात करते हैं तो उसको जब हम लोग अपने स्किन के ऊपर अप्लाई करते हैं तो वो वहाँ पे कितना उससे जो हमारा इरिटेशन है वो कॉज हो रहा है या कितना वो वहाँ पे चिलिंग इफेक्ट को कॉज कर रहा है। मीन्स अगर हम लोग सिंपली कहें तो जो हमारा वो आयोडेक्स हैं, मूव वगैरह हैं, उनके Aerosol को जब हम लोग अप्लाई करते हैं तो हमें वहाँ पे एक कूलिंग इफेक्ट भी देखने को मिलता है, उससे थोड़ा इरिटेशन भी देखने को प्राप्त होती है। तो ये इरिटेशन एक्सेप्टेबल होनी चाहिए, ज़्यादा इरिटेशन होगी तो वो टॉक्सिक इफेक्ट हमारे स्किन के ऊपर शो करते हुए देखने को प्राप्त होंगे। और इसी तरीके से अगर हम लोग जो हमारा इन्हेलेशन टॉक्सिसिटी है उसके बारे में बात करते हैं तो उसके लिए फिर हम लोग कुछ टेस्ट जो एनिमल्स हैं उनको यूज़ करते हैं और हमारा जो वहाँ पे होता है Aerosol उसकी जो वेपर्स हैं वो अपने उन एनिमल्स को उस जो वेपर्स है उसमें एक्सपोज करते हैं और फिर उनके ऊपर टॉक्सिसिटी को हम लोग टेस्ट करने का काम करते हैं और उससे हम लोग उसकी टॉक्सिसिटी को आइडेंटिफाई करते हैं। तो I think so जो हमारे Pharmaceutical Aerosols हैं उनका जो Evaluation और Testing है आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.